Hello friends, welcome back to my channel. तो नए वाले आलू को परवल के साथ कैसे बनाते हैं, इसकी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। Aloo Parval तो बहुत बार बनाया है, नए आलू की रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं। सबसे पहले यहाँ दिखा रही हूँ आपको परवल। इसे पहले ही मैंने अच्छे से इसके जो छिलके होते हैं उसे उतार लिया, फिर इसे धो लिया। धोने के बाद अब मैं आपके सामने में इसे काट रही हूँ। तो sabzi जब भी बनाएं इसके ज़्यादा पतले पतले फाके ना करें। ये कट करके यानी इसे काट के तैयार कर लिया। अब ये कच्चा आलू है, इसे भी पील कर लिया। नए वाले आलू के छिलके भी बहुत ही पतले से होते हैं। फिर इसे भी मैंने बड़े बड़े टुकड़े में काटा है और ये उबला हुआ नहीं है, कच्चा आलू है ये। तो भूनते हुए ये बहुत जल्दी पक जाता है। तो इसे मैं लगभग 90 परसेंट तक इसे पका रही हूँ, यानी भून रही हूँ बिल्कुल गुलाबी होने तक। तो अभी आप देख ही सकते हैं। हाँ, इसमें नमक मैं शुरू में डालना भूल गई थी। जैसे ही आलू डालिए वैसे ही नमक भी डाल दीजिए साथ साथ। अब ये भुन चुका है। फिर से इसमें सरसों का तेल डाला। तेल जब गर्म हो गया फिर इसमें परवल डाला और परवल को भी 90 परसेंट तक पकाया है। बिल्कुल इसे भी गुलाबी कर देना है। और इसमें शुरू में ही मैंने नमक डाल दिया है। इसी तरह से आलू में आपको डाल देना है। ढक्कन से ढक दिया। बार बार ढक्कन दो चार बार उठाइए, ढकिए और इस तरह से ये पक जाता है। लो टू मीडियम फ्लेम आप इसे रख सकते हैं आराम से पकने के लिए। फिर से सरसों का तेल डाला है। तेल जब गर्म हो गया तो एक छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच इसमें सरसों डाला है, काला वाला सरसों, हींग डाला है तीन चार चुटकी। फिर यहाँ पे मैंने कूट करके लहसुन, अदरक और हरी मिर्च डाला है। ये दो बड़ा चम्मच मैंने डाला है। अगर कूट के डालिएगा तो बहुत ही टेस्ट आएगा इसका, बढ़िया वाला। फिर इसमें मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज डाले हैं और इसे भी मैं गुलाबी होने तक भून रही हूँ। इसे मैंने अब फ्लेम को मैंने मीडियम कर दिया है। ढक्कन लगा के ही मैंने किया ताकि ये सॉफ्ट भी हो जाए। अब हल्दी डाला आधा छोटा चम्मच, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच भर करके कश्मीरी लाल मिर्च और यहाँ एक छोटा चम्मच मैंने डाला है अनारदाना पाउडर, मैंगो पाउडर हो तो वो डालिए। कुछ सेकंड तक मसालों को भूनने के बाद में दो मीडियम साइज़ का टमाटर डाला और नमक डाल दिया है साथ ही साथ। और इसे भी मैं ढककर पका रही हूँ तीन चार मिनट तक। चार मिनट में क्या होता है कि टमाटर बहुत आसानी से मैश हो जाता है। अब इसमें भुने हुए, फ्राई किए हुए परवल और आलू दोनों को मैंने मिला दिया और अब इसे भी चार पाँच मिनट तक लो टू मीडियम या मीडियम फ्लेम पर आप इसे भून सकते हैं, डिपेंड करता है कढ़ाई के ऊपर।
कसूरी मेथी डाला है और इसे मैं भून रही हूँ। तो अगर कढ़ाई आपकी मोटे तले की है तो आप मीडियम फ्लेम पर भून सकते हैं, पतले तले की कढ़ाई हो तो लो टू मीडियम। फिर इसमें मैंने पानी डाला एक ग्लास और साथ ही साथ आधा छोटा चम्मच गरम मसाला डाला है, मिला दिया और ढक्कन से अब मैं इसे चार मिनट तक ढक रही हूँ, पका रही हूँ। एक अच्छा सा जब उबाल आ गया, ढक्कन हटा दिया और धनिया का पत्ता डालिए खूब सारा। तो नए वाले आलू के साथ परवल की रेसिपी इस तरह से बनाइएगा, बहुत ही ज़बरदस्त स्वाद पाइएगा। तो बनाइए इसे, खाइए और कमेंट करके मुझे बताइए। अच्छा लगता है तो like शेयर करना ना भूलिए, चैनल को subscribe कीजिए। देखने के लिए धन्यवाद।